नवश्कार में अप्रिया आज है दो जुलाई खपरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार में 75 बीडियों का हुआ तबादला कॉलकता में इन्वेस्टर्स मीट का हुआ आयो जुन बिहार में शराब ढूणने के लिए एक और नया तरीका अपना रही है नितीश सरकार बिहार में 28 एडियम का भी हुआ ट्रांस्फर पोस्टिंग भारत की खिलाब टी-20 और बंडे सीरीज के लिए इंग्लान निकिया टीम का ऐलान अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और बिस्तार से बिहार में 75 बीडियो का हुआ तबादला बिहार में तबादलों का दौर शिरू हो गया है पिछले दो दनों में बिहार में अलग-अलग विभाग के कई तबादले हुए हैं इस बीच अब एक बार फिर से बीते दिन बिहार के नितीश सरकार ने 75 बीडियो का ट्रांस्टर कर दिया है इसको लेकर सरकार की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई है राजधानी पट्ना समेत कई जिलों के बीडियो बदल दिये गये हैं तबादले की लिस्ट में प्रतिक्षारत पदाधिकारी भी शामिल है जिसकी तहती किशन गंच की बहादुर गंच बीडियो लाकेश गुपता को अर्वल के सोन भदर वंशी का बीडियो बनाए गया है वही प्रसिक्षो अधिकारी कृष्ट कुमार को कटिहार प्रतिक्षारत अधिकारी दीपक कुमार कौशिक को कैमूर के अधोरा का बीडियो बनाए गया है और मनेर के बीडियो चंदन कुमार को अरर्या के नर्पत कंजब की बकसर के नावा नगर बीडियो धर्मेंद्र कुमार सिंग को कैमूर के कुद्रा का बीडियो बनाए गया इसके साथ ही सरकार ने कई बीडियो का तबादला कर दिया है नवोदे विद्याले समीती अन्वेस ने निकाली रिखतिया नवोदे विद्याले समीती एंबेस ने प्रिंसिपल लाइब्रेडियन प्रसिक्षत सनातक सिक्षक, सनातक ओतर सिक्षक, विविद सिक्षक, कलाश सिक्षक, P.E.T. पुरुष, P.E.T. महिला के कुल मिलाकर 1616 पत पर आविदन की मांग के हैं, इन पदों के लिए सेक्षनी क् समीत प्रसांगेता की बात करें, तो अभियर्थियों के पास 50% तंकों के साथ, Master's डिग्री और 50% तंकों के साथ, B.E.T. या दो साल का Integrated PG Course या प्रसांगेक विशय बेसमकष्री या 50% तंकों के साथ, divisions के साथ, सनातक संगीत में सनातक ललित कला में, डिपलोमा, B.E.D. और बिहार में मौनसून की पूरी तरह से एंट्री हो गई है बीते दो दिनों से बिहार के अलग-अलग जिलों में हुई बारिश ने विहार वासियों को गर्मी से तो रहाद दी है साथ ही आने वाले दिनों के लिए भी अच्छे संकेत दे दिये हैं मौसम विभाग के तरफ से साज़ा की गई जानकारी के निसार बिहार में मुसलाधार बारिश को लेकर अलर्ट ज्यारी कर दिया गया है इतना ही नहीं कई जिलों में तो विभाग ने वजरुपात की भी संभावना जटाई है मौसम विभा की तरफ से साज़ा की गई जानकारी के रंसार बिहार में दक्षन पश्रिम मौनसून को लेकर काफी तेज बारिश होने का अलर्ट है और मौसम विज्ञानियों का ये भी कहना है कि फिलहाल प्रदेश में बारिश होती रहेगी इस दोरान अकाश्य विज्डी गिरने का भी अंदेशा है ऐसे मिन लोगों को अतिरिक्त साफधानी बरतनी की सलाह दी गई है BPSC पेपर लीक मामले में CBI नहीं करेगी जाँच BPSC की सरसथवी परिक्षा की पेपर लीक मामले में भद्द पिटवा चुकी बिहार की नितीश सरकार अब इस मामले में स्तनलिपत लोगों को ढूणने में लगी हुई है इसी बीच ब BPSC पेपर लीक मामले में पतना हाई कोट ने बीते दिन एक जाँच को बड़ा जटका दिया है जब से पेपर लीक की घटना हुई है तब से हिसके जाँच की मांग की जा रही थी और ये की जा रही थी कि CBI इसकी जाज करे लेकिन पटना हाई कोट ने बीते दिन इस मामले में CBI जाज से इंकार कर दिया है इसको लेकर बीते दिन बिहार पब्लिक सर्विस कमिशन द्वारा आयोजित सर्सथवी सेंक्त प्रतियोगिता परिक्षा के पेपर लीक मामले की जाज CBI से कराने की जनहती याचिका को पटना हाई कोट ने खारच कर दिया संजीव कुमार मिश्रा की जनहती याचिका पर चीफ जस्टिस संजे करोल की खंड़पीट ने सुनवाई की सिपाही के 8,415 पदों के रिजल्ट को लेकर CSBC ने किया आयलान बिहार में सिपाही के कुल मिलाकर 8,415 पदों के परिणाम जुलाई के आखरी में आने वाले है इसको लेकर बीते दिन ही केमद्रिया चैन परश्रत के अध्यक्ष के स्दुएदी ने जानकारी दी है जिसके तहती उन्होंने कहा कि जिन भी 8,415 पदों का फिजिकल पूरा हो चुका है उसके लिए फिलहाल स्कूरूटनी का काम चल रहा है जुलाई के अंतिम में परिणाम की घोशना कर दी जाएगी यानि कि बिहार पुलिस को 8,415 और नए जवान मिल जाएंगे इसके साथ ही 2020 में CSBC ने 8,415 पदों के लिए विग्यापन मंगवाए थे और इसको लेकर के लिखित परिक्षा के साथ ही फिजिकल टेस्ट की प्रक्रिया को पूरा करने का काम पूरा कर लिया गया है अब सिर्फ परिणाम का इंतिजार किया जा रहा है किशन गंश के खग्रा मेला में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास प्रतेक वर्ष जनवरी फरवरी में मनाई जाने वाले इस मेले के शिरुवात 1950 में स्थानिय निवासी सयद अटा हसन ने की थी पहले ये क्रिशी मेले के रूप में शिरु हुआ बाद में ये खग्रा मेले के नाम से प्रसिद हुआ पहले इस मेले की तुलना दुनिया में प्रसिद सोनपूर मेले से की जाती थी मेले के समय हजारों के संख्या में लोग खरिदारी करने यहां आते हैं बिहार के साथ विधान पार्शुदों का कारेकाल इस महीने होगा समाप्त बिहार में शिरू हुई बाढ़ की तबाही बिहार में मौनसून के इंट्री के साथ ही नेपाल के सिभाई इलाके में हो रही बारिश ने बाढ़ की संभावनाओं को बिहार में मजबूत कर दिया है क्योंकि बिहार में बारिश के साथ ही कोची सिमान्चल के गाउं में अब पानी भी घुसने लगा है अरर्या किशनगन, सुपॉल, सहरसा और पुर्णिया समेथ कई जिले के गाउं प्रभावित होते नजर आ रहे है महानन्दा के जलस्तर में व्रिधी को देख, प्रखंड छेत्र के ग्रामीन में दहशत का माहौल बना हुआ है लोकमानपुर में भीशन कटाव होने से एक कटाव का दायरा दिन प्रते दिन बढ़ता ही जा रहा है कटाव की रफतार इतने तेज है कि अमबेटकर चौपाल कटाव की ज़द में आ गया पुर्णिया में भी बाड़ की स्थिती उत्पन हो गई है पुर्णिया के बैसा प्रखंशेत्र होकर गुजरने वाली महानन्दा एवं कनकई नदी उफनाने की कारण प्रखंशेत्र के अधिकांश गाओं में बाड़ का पानी बिहार में 28 एडियम का हुआ ट्रांसफर पोस्टिंग बिहार में इन दिनों तबादनों का गजब दौर चल रहा है इसी कड़ी में बीते दिन भी विभिने विभागों में बड़ा फेर बदल देखने को मिला जिसकी तेहती समारे प्रसाशन की तरफ से साज़ा की गई जानकारी के निसार बिहार में 28 एडियम का ट्रांसफर कर दिया गया है इससे पहले ही बड़े स्तर पर सी ओ और बीडी ओ का ट्रांसफर किया गया था जिसकी बाद बीते दिन एक बार फिर से अपर समाहरताओं का तबादला किया गया मिली जानकारी के नसार रमन कुमार सनहा को पटना के अपर समाहरता से अपर जुलादनादिकारी बनाए गया है इसकी पूरी सूची सामाइन प्रसाशन विभाग की तरफ से साजा कर दी गई है कौकता में इंवेस्टर्स मीट का हुआ योजन बिहार में निवेशकों को आकरशित करने के लिए बिहार उद्योग विभाग लगा हुआ है इसी कड़ी में बीते दिन बिहार के उद्योग विभाग ने कौकता में इंवेस्टर्स मीट 2022 का आयोजन करवाय था जसका उद्योग मंत्रे सेद शाह नवाज हुसेन ने किया वहीं इस दोरान वो निवेशकों से रूबरू भी हुए जिन्हें नहीं पता उन्हें हम बता दे कि बीते दिन कौकता के पांच सितारा ग्रेट इस्टरन होटेल में सुभे साड़े दस बज़े से इस मीट का आयोजन किया गया उद्योग विभाग और इंडियन च्रामबर ओफ कॉमर्स के संविक्त तत्वधान में इस इंवेस्टर्स मीट का योजन किया गया इसमें बंगाल समेट पुरवोतर छेत्र के कई उद्योग पती हिससा लेने पहुँचे थे सरकार के एक फैसले ने लगाय बिहार में सो फैक्ट्री उपर ताले बिहार ही नहीं पूरे देश में इस सिंगल यूज प्लास्टिक पर बीते दिन से रोक लगा दी गई है जिसकी बाद से इस सेक्टर में उत्पादन और विक्री का काम पूरी तरीके से ठप हो गया है इस फैसले के साथ ही बिहार में करीब 100 कटलरी यूनिट की मशीने बंध हो गई है साथ ही 50,000 श्रमिक बेरोजगार भी हो गया है इस सेक्टर में अब विवसाईयों की घरीब 320 करोर रुपे की पूंजी फस गई है वहीं सरकार के इस नए फैसले के साथ ही सरकार ने अब सिंगल यूज प्लास्टिक का विकल्प बायो डिक्रेडिबल मेटेरियल को बताया है आज बिहारी बत्रे स्पेशल में हम बात करेंगे आलोक धन्वा की आलोक धन्वा का जन 2 जुलाई 1948 इसा में मुंगेर बिहार में हुआ वो हिंदी के उन बड़े कवियों में हैं जिनोंने 70 के दशक में कविता को एक नई पहचान दी उनका पहला संग्रह है दुनिया रोज बनती है जनता का आदमी गोली दागो पोस्टर कपड़े के जूते और ब्रूनो की बेटिया हिंदी की प्रसिधि कविताए हैं अंग्रेजी और रूसी में कविताओं के अनुबाद हुए हैं उन्हें पहल सम्मान नागारजुन सम्मान फिराक गोरखपुरी सम्मान गिरिजा कुमार माथुर सम्मान भवानी प्रसाद मिश्र स्मृती सम्मान मिले हैं पटना निवाची आलोग धनवा महात्मा गांधी इंतराश्य हिंदी विश्विस्तर ये वर्धा में कारे रखें। पहले वाहनों के स्कैनर खरीदने का फैसला लिया है। अपने लिखे गीतों के जरिये वो अब तक संगीत की दुनिया में विहार को सुर्खिया दिलवा चुके हैं। बॉलिवुड म्यूजिक इंडस्ट्री में बिहार के संगीत का अभिशेक टालेंटिर की गीतों पर कई स्टार डांस करते नजर आ रहे हैं। अभिशेक बताते हैं कि संगीत मुझे उनके माता पिता से विरासत में मिली है। और पापा ज्रमर थे और माघर में ही गाती थी। नवी में अडमिशन को लेकर सरकार चुंतित। इस दोरानी सिक्षा मंत्री विजे कुमार चौधरी ने चिंता जाहिर करते वे कहा कि करीब 17-18 प्रतिशत चात्र आठवी पास करने के बाद नौवी में प्रवेश नहीं कर लेते हैं जो सरकार के लिए भी चिंता का विशे है। इसलिए घर-घर जाकर चात्रों को नौवी इस बीच अफ्ते जस्वी को मांशी ने अपना समर्थन दिया है जुसके तहती अगनिपत योजना को जल से जल वापस लेने की मांग करते वे उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को इस योजना को आज नहीं तो कल वापस लेना ही होगा। भाजपा और जदियू की बन नहीं रही जिसके कारण ही बिहार में इंडिये सरकार के अंदर खटपट की स्थिती देखने को मिल रही है। बाल्मी की ताइगर रिजर्ब में गंडक नदी में मिले 148 घडियाल के बच्चे। विहार में परिटन को बढ़ावा देने में लगी नितीश सरकार परिटन के छेत्र में किवादेक विकास कर रही है। इसी बीच बाल्मी की नगर के गंडक नदी में निरीक्षन के दारान घडियाल के पांच घोसले मिले जिसमें से एक घोसले के अंडे को सियार और अन्य जीवों ने खा लिया। बही एक अन्य घोसले के अंडे गंडक नदी का जलस्तर बढ़ाने के कारण बह गया है। के साथ ही तेजस्वी आदव ने अवद बिहारी चौधरी को सदन का स्पीकर बनाया और कारवाई शुरू की। सदन की कारवाई शुरू होते ही माले विधायक महबूब आलम ने सरकार बनाने का प्रस्ताव भी दे दिया। इसको लेकर अब जनाधिकार पार्टी के मुख्यार पुर्विसांसत पपुयादव ने तेजस्वी आदव पर निशाना साधा है। इसके देहती पपुयादव ने अपना बयान जारी करते वे कहा कि पहली बार मैंने दुनिया में देखा कि स्वयम भू मुख्यमंत्री भी लोग होते हैं। इतना हास्यपद, इतना बड़ा मजाक है। उन्होंने कहा कि ना तो अपराध मुद्दा है और ना ही बार मुद्दा है। पता नहीं तेजस्वी की क्या मिलचा है। इतना ही लोगों से अपील की है कि जो कोई भी पिछले दिनों उनके संपर्क में आया है वो अपनी जाच जरूर करा ले। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि मिधान बंडर के मौनसून सत्र की समापती के ठीकवा नीरज कुमार के कोरोना पॉजिटिव होने की खबर आने से हड़कंप बच गया है। भारत के इतिहास में आज़ की तारिक कई कार्णों सेहदर्च। भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने 2004 को जुरकार्ता में आपसी बातचीत की प्रसिदि जन कवी आलोग धनवा का जन्म 1948 में हुआ। स्वतंदृता सेनानी और रिसमाद सुधारक यूसुफ मेहर अली का निधन 1950 में हुआ। भारत के खिलाफ T20 और बंडे सीरीज के लिए इंगलान ने किया टीम का अलान। इंग्लान टेस्टीम की कप्तान को अभी भी T20 सीरीज से अराम दिया गया है, स्टोक्स ने इंग्लिश टीम के लिए आखरी T20 मार्च 2021 ने खेला था यूट्यूब पर नहीं दिखेंगे विग्यापन, यूट्यूब पर अब कोई जरूरी वीडियो देखना है और ऐसे में कोई विग्यापन आ जाए तो मजाग किर्किरा हो जाता है अगर आप इस समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो खुद यूट्यूब आपको ये मौका दे रहा है अब आप भी यूट्यूब प्रेमियम सब्सक्रिप्शन पूरे 12 महीने के लिए मुफ्त में पा सकते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एक आम यूट्यूब यूजर को अगर प्लाटफॉर्म पर वीडियो शो या फिर मूवी देखने की जरूरत पड़ती है तो उसे धेर सारे विग्यापन का सामदा करना पड़ेगा इस साल की शुरुवात में यूट्यूब टीवी की तरह यूट्यूब ने यूजर के लिए एक रेफरल प्रोग्राम शुरू किया है ये रेफरल प्रोग्राम किसी अन्य की तरह है तो दूसरी तरफ बिहार में विपक्ष में बैठी राज़त ने अब नितीश सरकार में महा जंगल राज़ आने की बात कही है ये बायान खुद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने दिया है तो क्या कहा जाए बिहार के बाज़पा के अधिकांश नेताओं को केंद्री सरकार ने वाई श्रेनी की सुरक्षा दी है क्योंकि उन्हें अपनी ही डबल इंचन सरकार, ग्रह मंत्री, ग्रह विभाग और बिहार पुलिस पर भरोसा नहीं है तेजस्वी ने इस द्वारान प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से सवार भी कुझे पटना के इस कौन मंदर में भगवान चगननाथ यात्रा का किया गया आयोजन बिहार की राजधानी पटना के इस कौन मंदिर की तरफ से भगवान जगननाथ रथ यात्रा का आयूजन बीते दिन करवाए गया इसी मौके पर बिहार वधान सभा के अध्यक्ष विजय सिन्हा मुख्याती थी के रूप में पहुंचे थे वहें इसके साथ ही पुर्व मंत्री श्याम रजक समेत कई गंड़ माने लोग ने इस रत यात्रा में ज़ाड़ू लगा कर यात्रा की शिरबात की जिसके बाद ही हाथी, घोड़ा, उट और बैंड बाजे के साथ ये निकली लंबी शोभायात्रा में इस कौन भक्त और अपार जनसम द्वार हरे क्रिश्न महामंत्र के कीर्टन से समस्त वातावरन भक्ती में हो गया जै जगनाथ, जै बलदेव और जै सुभद्रा के जै घोश ने ऐसा समाबान दिया कि लोग वास्तफ में पूरी में उपस्तित होने का अनुभव कर रहे थे कल हमारे द्वारा पूछे गैस सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत हैने बाद आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है रामा वर्मा, नुन्नु कुमार, अखिलेश यादव, सुभाज ठाकुर, मुन्ना ठाकुर, प्रिया यादव, राजकुमार प्रसाद, सुरेंद्र पंडित आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों और आज का सवाल कुछ इस प्रिकार है आपके निसार भारती क्रिकेटी में वर्तमान समय में सर्विश्रेश बल्लेबाज और ओल्राउंडर कौन है अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिबस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से बडेटेट रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक कौन दबारा ना भूलें नहीं नवाद